Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो क्लास ट्वेल्थ का जो केमिस्ट्री है इसका चैप्टर नंबर वन है, जिसका एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है unit cell, जिसको हिंदी में इकाई सेल या एकक कोष्ठिका कहते हैं। तो इसी पे आधारित है हमारा आज का वीडियो। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इकाई सेल किसे कहते हैं, एकक कोष्ठिका क्या है और इकाई सेल के प्रकार कितने हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, खासकर वे विद्यार्थी जो क्लास ट्वेल्थ में हैं और 2024 में ट्वेल्थ की बोर्ड परीक्षा में सम्मिलित होने वाले हैं, उनके लिए तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इकाई सेल किसे कहते हैं? तो किसी क्रिस्टलीय जालक का वह छोटे से छोटा भाग जिसकी पुनरावृत्ति से संपूर्ण क्रिस्ट, क्रिस्टल का निर्माण होता है, एकक कोष्ठिका या इकाई सेल कहलाता है। किसी क्रिस्टलीय जालक का वह छोटा से छोटा भाग जिसकी पुनरावृत्ति से संपूर्ण क्रिस्टल का निर्माण होता है, एकक कोष्ठिका या इकाई सेल कहलाता है। इसे unit cell इंग्लिश में कहते हैं। आप फिगर में देख पा रहे हैं इकाई सेल जिसके जो चार, आठ कोने हैं उस पे अवयवी कण, अणु, परमाणु या आयन हो सकते हैं। अब देखते हैं इकाई सेल के प्रकार, टाइप्स ऑफ unit cell. इकाई सेल मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। सरल इकाई सेल, जिसे संक्षेप में एससीसी कहते हैं, सिंपल यूनिट। दूसरा है पिंड केंद्रित इकाई सेल। पिंड केंद्रित इकाई सेल को संक्षेप में बीसीसी कहते हैं। बीसीसी का फुल फॉर्म होता है बॉडी सेंटर्ड unit cell. तीसरा है फलक केंद्रित इकाई सेल, इसको इंग्लिश में कहते हैं एफसीसी, संक्षेप में कहते हैं। एफसीसी का फुल फॉर्म हो जाता है फेस सेंटर्ड unit cell. तो आइए इसकी परिभाषा जानते हैं। पहला है सरल इकाई सेल। वह इकाई सेल जिसमें अवयवी कण, अणु, परमाणु या आयन केवल किनारों पर स्थित होते हैं, उसे सरल इकाई सेल कहते हैं। वह इकाई सेल जिसमें अवयवी कण, अणु, परमाणु या आयन केवल किनारों पर ही स्थित होते हैं, उन्हें सरल इकाई सेल कहते हैं। सरल इकाई सेल को संक्षेप में एससीसी कहते हैं। सरल इकाई सेल को संक्षेप में एससीसी कहते हैं। SCC means simple centred unit cell.
दो नंबर, पिंड केंद्रित इकाई सेल। वह इकाई सेल जिसमें अवयवी कण, अणु परमाणु या आयन किनारों पर स्थित होते हैं, साथ ही उसके केंद्र में भी एक अवयवी कण होते हैं, उसे पिंड केंद्रित इकाई सेल कहते हैं। पिंड केंद्रित इकाई सेल को संक्षेप में बीसीसी कहते हैं। बीसीसी का मतलब आपको पहले भी बताया हूँ। बीसीसी का फुल फॉर्म हो जाएगा बॉडी सेंटर्ड unit cell. वह इकाई सेल जिसके अवयवी कण, अणु परमाणु या आयन किनारों पर स्थित होते हैं, साथ ही उसके केंद्र में भी एक कण होता है, तो उसे पिंड केंद्रित इकाई सेल कहते हैं। तीसरा और अंतिम सेल है जिसे हम फलक केंद्रित इकाई सेल कहते हैं। इसका डिफिनेशन इस प्रकार है, वह इकाई सेल जिसमें अवयवी कण, अणु परमाणु या आयन किनारों पर स्थित होते हैं, साथ ही उसके फलकों के केंद्र में भी एक एक कण उपस्थित होते हैं, तो उसे फलक केंद्रित इकाई सेल कहते हैं। फलक केंद्रित इकाई सेल को संक्षेप में एफसीसी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था इकाई सेल के, इकाई सेल की परिभाषा, इकाई सेल के प्रकार और इसके मतलब उदाहरण पर। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही इस चैनल पर आप पहले बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे, जिससे जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thank you for listening and watching. फलक केंद्रित सेल की परिभाषा एक बार और बता दे रहा हूँ। वह इकाई सेल जिसमें अवयवी कण, अणु परमाणु या आयन किनारों पर स्थित होते हैं, साथ ही उसके फलकों के केंद्र में भी एक एक कण उपस्थित होते हैं, तो उसे हम फलक केंद्रित इकाई सेल कहते हैं। पिंड केंद्रित की जगह पर यहाँ फलक केंद्रित होगा और फलक केंद्रित इकाई सेल को संक्षेप में हम लोग एफसीसी कहते हैं। तो thank you for listening and watching.